अगर आपको भी जानना है MSME registration के बारे में या उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन के बारे में 2020 में क्या अमेंडमेंट हुआ है और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इसमें रजिस्टर्ड होने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए है। हेलो फ्रेंड्स, मैं अजहर और आप देख रहे हैं your online workmate. जैसा आप सभी को पता है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ जो हमारे अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी होती है, सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन यहीं से होता है। यहाँ छोटे-छोटे लघु उद्योग हमें बहुत सारा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करके देते हैं, तो ये सेक्टर MSME के अंतर्गत आता है। MSME micro small and medium enterprises की स्थापना साल 2006 में ही हो गई थी, जिसको हम अब उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन के नाम से भी जानते हैं। इसका मेन मोटिव छोटे और लघु उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए है और उनके हितों की रक्षा करने के लिए है। MSME registration या जिसको हम उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन भी कहते हैं, इसमें रजिस्टर्ड होने के लिए मेनली दो तरह की कैटेगरी में आपका एंटरप्राइजेस क्लासिफाइड किया गया है। पहला मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न और दूसरा सर्विस। मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में आप कोई रॉ मटेरियल लेके कुछ फिनिश गुड्स बना रहे हैं तो वो मैन्युफैक्चरिंग में आ जाता है। बाकी अगर आप सर्विस में हैं, कोई सर्विस आप दे रहे हैं, आप सर्विस प्रदाता हैं, जैसे कि आप रिपेयर ऑफ मोबाइल या कंप्यूटर या लैपटॉप रिपेयर कर रहे हैं, कुछ सॉफ्टवेयर चढ़ा रहे हैं, या फिर आप कुछ होटल इंडस्ट्रीज़ में हैं, तो ये आपका सर्विस प्रोवाइडर में आता है। तो इन दो तरीके का एंटरप्राइजेस में आप इसके अंदर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस में कौन-कौन से वर्क आते हैं जानने के लिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन इनेबल कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर आए दिन जीएसटी से रिलेटेड, ई कॉमर्स बिजनेस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस आती रहती है। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन।
MSME या उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको MSME की किस कैटेगरी में आप आ रहे हैं वो आपको पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न है या आप सर्विस प्रोवाइडर हैं, तो जैसे अगर आप कोई रॉ मटेरियल लेके उसका फिनिश गुड्स तैयार करके उसको बेच रहे हैं तो आप मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में हैं। वहीं अगर आप सिर्फ और सिर्फ सर्विस दे रहे हैं तो आप सर्विस प्रोवाइडर में हैं। तो उसको जानने के लिए मैंने यहाँ कुछ एक एग्जांपल दे रखा है, आप यहाँ से सेलेक्ट करके आप देख सकते हैं, आप बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे क्या आप मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न है या आप सर्विस प्रोवाइडर हैं। तो अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न है तो आपका, अगर आप प्रिंटिंग का कोई काम है या मेडिकल इक्विपमेंट्स आप बना रहे हैं या आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स बना रहे हैं, अचार, पापड़, मुरब्बा या फूड प्रोडक्ट्स जो घरेलू उद्योग, छोटे-छोटे मझौले उद्योग होते हैं, उसके अंदर अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आप मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में आएंगे। बीड़ी, सिगरेट और अदर टोबैको प्रोडक्ट्स बना के आप सेल कर रहे हैं तो वो आप मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में आएंगे। तो इस तरह की कैटेगरी में अगर आप हैं तो आप मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में हैं। साथ ही साथ अगर आप सर्विस प्रोवाइडर हैं तो आप पब्लिशिंग का काम कर रहे हैं या फिर हॉस्पिटल्स में हैं, होटल्स में, रेस्टोरेंट, एजुकेशन Mobile repairing, computer repairing, training, software services, इस तरह की अगर कोई आप सर्विस दे रहे हैं तो आप सर्विस प्रोवाइडर हैं। तो ऐसे आप अपने एंटरप्राइजेस को कैटेगराइज कर सकते हैं।
ये तो रहा क्लासिफिकेशन कि हम मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न हैं कि सर्विस प्रोवाइडर। अब बात आती है सब कैटेगरी की, जिसमें हम पता करेंगे कि हमारा बिजनेस माइक्रो, स्मॉल या मीडियम एंटरप्राइजेज है। जैसा आप सभी को पता है, कोरोना वायरस के चलते पूरी दुनिया की इकॉनमी बुरी तरह से अफेक्टेड हो चुकी है, जिससे हमारा भारत भी अछूता नहीं है, जिसके कारण हमारे भारत में भी बहुत सारे उद्योग बंद की कगार पर आ गए हैं या फिर वो इतने कैपेबल नहीं हैं कि वो अपने बिजनेस को ठीक तरह से रन कर सकें। इन्हीं सब परेशानियों को दूर करने के लिए श्री नरेंद्र मोदी जी ने विशेष आर्थिक पैकेज की घोषणा की है, जिसको नाम दिया गया है आत्मनिर्भर भारत पैकेज, जिसके अंतर्गत 20 लाख करोड़ रुपए की राशि प्रदान की जाएगी, जिसमें से 3 लाख करोड़ MSME सेक्टर को दिए जाने की घोषणा की गई है। इसी पैकेज की घोषणा करते हुए वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जी ने कई विशेष बातों को ध्यान दिया और उसको पॉइंट आउट किया, जो कि इस प्रकार है। इसमें सबसे बड़ा बदलाव MSME की परिभाषा को चेंज करके किया गया कि इससे अब हम क्लासिफाइड कर पाएंगे कि हमारा कंसर्न माइक्रो है, स्मॉल है कि मीडियम है। तो इसको परिभाषा को जानने के लिए, इसकी डिटेल में जानकारी जानने के लिए हम चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि निर्मला सीतारमन जी ने MSME की डेफिनेशन को रिवाइज किया है और अब हम इस नए रिवाइज्ड डेफिनेशन के बेस पे अपने एंटरप्राइजेस की सब कैटेगरीज को क्लासिफाइड करेंगे। तो देखिए, यहाँ मैंने एक चार्ट बना रखा है जिससे आप बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे कि हमारा एंटरप्राइजेस माइक्रो है, स्मॉल है या मीडियम है। तो कैसे इसको समझना है, तो चलिए आइए देखते हैं। मैंने यहाँ दे रखा है सबसे पहले existing and revised definition of MSME। पहला हमारा एग्जिस्टिंग MSME क्लासिफिकेशन किस तरह से होगा, क्राइटेरिया जो पहले चला आ रहा था वो investment in plant and machinery और इक्विपमेंट्स के बेस पे था कि हमारा प्लांट एंड मशीनरी या कोई इक्विपमेंट है, हमारा कितना इन्वेस्टमेंट उस पर है, तो उसके बेस पे हम जानते थे कि हमारा माइक्रो है, स्मॉल है या मीडियम एंटरप्राइजेस है। इसमें क्लासिफिकेशन कैसे होता था, मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेस और सर्विस एंटरप्राइजेस। अगर हमारा मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेस है और हमने अपना इन्वेस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी में 25 लाख रुपए तक का कर रखा है तो हमारा वो माइक्रो एंटरप्राइजेस माना जाता था। अगर वही इन्वेस्टमेंट हमने 5 करोड़ रुपए तक का कर रखा था तो वो स्मॉल एंटरप्राइजेस माना जाता था। अगर हमने इन्वेस्टमेंट 10 करोड़ रुपए तक का कर रखा था तो हमारा वो मीडियम एंटरप्राइजेस माना जाता था। मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेस के लिए 10 करोड़ रुपए तक का इन्वेस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी में वो हमारा मीडियम एंटरप्राइजेस माना जाता था। अब वही बात हम करते हैं सर्विस एंटरप्राइजेस की, तो सर्विस एंटरप्राइजेस में अगर 10 लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट था तो वो माइक्रो एंटरप्राइजेस माना जाता था। स्मॉल एंटरप्राइजेस में अगर हमारा इन्वेस्टमेंट 2 करोड़ रुपए तक का था तो वो स्मॉल एंटरप्राइजेस माना जाता था, और वहीं इन्वेस्टमेंट अगर 5 करोड़ रुपए तक का था तो वो मीडियम एंटरप्राइजेस माना जाता था। अब जो रिवाइज्ड MSME क्लासिफिकेशन है तो उसमें कंपोजिशन कंपोजिट क्राइटेरिया माना गया, मीन्स कि मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज को एक तरीके से माना गया है। इसमें अब बेस क्या है, investment in plant and machinery और इक्विपमेंट्स, जो कि पहले की ही तरह है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं वो सेम पहले की तरह है, लेकिन साथ में अब जोड़ दिया गया है एनुअल टर्नओवर, कि अगर आपके एंटरप्राइजेस का टर्नओवर के हिसाब से अब इसको देखा जाएगा। अगर आपका इन्वेस्टमेंट 1 करोड़ रुपए तक का है और साथ ही साथ आपका टर्नओवर 5 करोड़ रुपए तक का है तो आपको माइक्रो एंटरप्राइजेस माना जाएगा। अगर आपका इन्वेस्टमेंट 10 करोड़ रुपए तक का है और साथ ही साथ आपका टर्नओवर 50 करोड़ रुपए तक का है तो आपको स्मॉल एंटरप्राइजेस माना जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपका इन्वेस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट 20 करोड़ रुपए तक का है और साथ ही साथ आपका टर्नओवर 100 करोड़ रुपए तक का है तो आपको मीडियम एंटरप्राइजेस माना जाएगा। तो ये रिवाइज्ड MSME की डेफिनेशन है, इसको चार्ट द्वारा बहुत ही आसानी से आपने समझ लिया।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि MSME सेक्टर को 3 लाख करोड़ रुपए की सहायता दी गई है, जिससे कि कोई भी MSME गारंटी फ्री लोन के लिए अप्लाई कर सकता है। उसको साल भर तक के लिए ईएमआई में राहत दी गई है, जिससे कि 45 लाख MSMEs को इसका फ़ायदा होने वाला है। ये तो रही बात MSMEs या उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन होता क्या है, क्या-क्या अमेंडमेंट हुए हैं 2020 में, इसकी परिभाषा में क्या बदलाव हुआ है और किस बेस पे micro small and medium enterprises classified किया जाएगा। आने वाले वीडियोस में हम आपको जानकारी देंगे कि कैसे इसमें रजिस्ट्रेशन किया जा सकता है, वो भी घर बैठे मुफ्त में। आने वाले वीडियोस में हम वो भी वीडियो आपको बना के देंगे। अगर आपके मन में भी कोई क्वेरी है, कोई डाउट है इस वीडियो से लेकर, कोई भी सजेशन देना चाहते हैं आप हमें, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ऑफिशियल Email address है your online workmate at the rate of Gmail dot com. Thank you for watching this video.